हेलो दोस्तों, polytechnic Learning77 class में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग महत्वपूर्ण यहाँ पर counselling से रिलेटेड प्रश्न को सॉल्व करने जा रहे हैं, यानी कि बताने जा रहे हैं आपको कि फ़ोर्थ राउंड की जो counselling है वो कब से start होगी। इसके बाद यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि फ़ोर्थ राउंड से आप दोबारा से रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, उसके बारे में तो उतना ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। यहाँ पर मैं ये बताऊँगा सिंपल सी कि फ़ोर्थ राउंड की counselling कब से start होगी, उसका पूरा शेड्यूल यहाँ पर बताऊँगा, कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और कुछ इंपॉर्टेंट एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जरूर बताऊँगा, ठीक है ना। इसके बाद अदर स्टेट वाले, जैसे अगर बिहार से आप हैं तो आपको कब आओ counselling करवानी, आपको क्या-क्या चाहिए, थोड़ा सा उसके बारे में शॉर्ट में बताऊंगा। सो वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छी तरीके से देखिएगा। इसके बाद मैं और वीडियो लेते आऊँगा। सो अभी मैं आपको थोड़ा सा अपडेट दे रहा हूँ क्योंकि अभी थर्ड counselling भी होनी है, तो मैंने थर्ड counselling के पहले मैंने फोर्थ counselling का शेड्यूल इस वजह से या फिर बताना पड़ा है क्योंकि जो अदर स्टेट के बच्चे हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है, इस वजह से मुझे ये वीडियो लाना पड़ रहा है फोर्थ काउंट, फ़ोर्थ राउंड से रिलेटेड। और जो अदर स्टेट के बच्चे हैं उनके भी थोड़े से डाउट्स हैं, उनको भी यहीं पर सॉल्व करूँगा। सो वीडियो को प्लीज़ आप पूरा और अच्छी तरीके से देखिएगा, ठीक है ना। और कौन कौन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर बता दूंगा, ठीक है ना। सो वीडियो को प्लीज़ आप पूरा देखिए। यहाँ पर मैं आपको शेड्यूल की तरफ ले चलता हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए हमारा फ़ोर्थ राउंड की जो counselling का सारा का सारा यहाँ पर शेड्यूल है। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो भी ले सकते हैं, मैं आपको एक एक पॉइंट करके यहाँ पर समझा देता हूँ। सबसे पहले तो इतना समझ लीजिए दोस्तों, अगर आपको तीन राउंड तक आपको कोई भी गलती हो गई है, उसकी उस गलती का खामियाजा यहाँ पे यानी कि सारा सोल्यूशन फ़ोर्थ राउंड से शुरू हो जाता है, ठीक है ना। पहली बात तो अगर आपको कुछ भी हो गया तो फ़ोर्थ राउंड से आपको बहुत सारी इसके एडवांटेज हैं फ़ोर्थ राउंड से, मैं उसके बारे में सेपरेट वीडियो दूंगा। अभी मैं यहाँ पर केवल शेड्यूल के बारे में डिस्कस करूँगा थोड़ा, ठीक है। पूरा शेड्यूल के बारे में यहाँ पर डिस्कस करूँगा क्या क्या शेड्यूल का अपडेट है। तो 27 तारीख से दोस्तों 27/9/2021 से आपकी फ़ोर्थ राउंड की रजिस्ट्रेशन वगैरह होना start हो जाएगा। अगर आप अदर स्टेट यूपी के अदर स्टेट्स यानी कि बिहार के हैं, उत्तराखंड के, पंजाब, बिहार कहीं से भी हैं, यूपी से छोड़ करके, तो आपको फ़ोर्थ राउंड से ही counselling आपकी start होनी है, ठीक है ना। इसके बाद आप मैं आपको बता दूं, आपके उसी दिन आपका रजिस्ट्रेशन फ़ीस भी पे होगी। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए 27 तारीख को ही आप दोस्तों आपको क्या करना है, चॉइस को फिल करना है और फिल करने के बाद आपको लॉक करना है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों ये है, चाहे आप यूपी के भी हों, अगर जैसे आप अगर तीन राउंड तक आपने भाग नहीं लिया यूपी के स्टूडेंट्स हैं तो आप फ़ोर्थ राउंड से भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों साफ साफ देख सकते हैं आप, यहाँ पर लिखा हुआ है कि फ़ोर्थ राउंड में केवल वही स्टूडेंट्स भाग ले सकते हैं जिन्होंने not admitted up to third round third round candidate, यानी कि जिन्होंने तीन राउंड तक कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं किया है कुछ भी, ठीक है ना, तो वो फ़ोर्थ राउंड से आपका अगर यूपी के भी हैं तो भी भाग ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आप यूपी के बाहर से हैं तो आपका थर्ड राउंड तक तो हुआ ही नहीं होगा, वो फ़ोर्थ राउंड से आपका होगा। इसके बाद आपको ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप यूपी से हो चाहे यूपी के अदर स्टेट से, बिहार से या कहीं, कहीं से भी हो, दोस्तों याद रखिएगा आपको केवल फ़ोर्थ राउंड में केवल आपको दस चॉइस ही भर पाएंगे। इस बात का दोस्तों इंपॉर्टेंट याद रखना, आपको सोच समझ कर भरना है। इसके बारे में अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा, ठीक है ना। आपको केवल दस कॉलेज ही भरने हैं। इसके बाद आपको यहाँ समझ लीजिएगा इतना दोस्तों कि आपको फोर्थ ये आपको 27 तारीख को ही करना है, यानी कि उसी दिन करना है। और 28 तारीख को दोस्तों आपको सीट अलॉटमेंट कर दी जाएगी, यानी कि जो फ़ोर्थ राउंड की जो सीट अलॉटमेंट है वो 28 तारीख को आ जाएगी। वैसे दोस्तों इसमें 28 तारीख लिखा हुआ है, हो सकता है कि 29 की मॉर्निंग तक भी रिजल्ट आए, यानी कि सीट अलॉटमेंट आए। तो इसके लिए आपको परेशान होना नहीं है, यानी कि आपका इतना समझ लीजिए कि हाँ अट्ठाईस तक एक दस बारह घंटे ऊपर नीचे चलता रहता है। इसके बाद बात करते हैं कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो कितनी तारीख से, तो दोस्तों वो 29 से 30 तारीख के बीच आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा फ़ोर्थ राउंड का। यहाँ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, यहाँ पर आपको फ्लॉट का ऑप्शन नहीं मिलेगा फ़ोर्थ राउंड से, इस बात का आप दोस्तों ध्यान रख लीजिएगा। यहाँ आपको जो कॉलेज मिलेगा आपको दोस्तों वो ऑटोमेटिक फ्रीज हो जाएगा, आपका फ्लॉट नहीं होगा, ठीक है ना। इसके बाद आप याद रखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, फ़ोर्थ राउंड से आपको फ़ी डिपॉजिट पूरी करनी होगी, ठीक है ना। जो भी दस हज़ार रुपये, जो भी अगर आप ए ग्रुप से हैं तो दस हज़ार रुपये जो, या फिर जो भी आपकी फ़ीस होगी वो आपकी फ़ीस आपको उनतीस से तीस तारीख के बीच ही क्या करनी है, आपको जमा करनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों फ़ोर्थ राउंड का थोड़ा सा टाइट शेड्यूल है, लेकिन बहुत सारे बच्चों के लिए एडवांटेज भी रहेगा। और भी बहुत सारी फ़ोर्थ राउंड से रिलेटेड बातें हैं जिनको मैं अलग सेपरेट वीडियो में दे दूंगा। आपको जो भी चीज़ नहीं समझ में आ रही है प्लीज़ पूछ लीजिएगा। तो फ़ोर्थ राउंड से क्या क्या मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए। पहली बात तो यहाँ पर आपको फ़ोर्थ राउंड से आपको फ्लॉट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, और इसके बाद फ़ोर्थ राउंड में आपको दस हज़ार रुपये एकदम से जमा करने होंगे, दस हज़ार तीन सौ लगभग जो भी होगा अगर आप एक, एक ग्रुप से हैं। इसके बाद अगर आप थर्ड राउंड तक counselling में भाग नहीं लिए हैं, अगर आप यूपी के हैं, ठीक है, तो भी आप भाग ले सकते हैं। और अगर आप अदर स्टेट से हैं तो फ़ोर्थ राउंड से अदर स्टेट वाले यहाँ पर भाग लेंगे। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, तो दोस्तों मैंने डॉक्यूमेंट्स बता दिए हैं। डॉक्यूमेंट्स जो डॉक्यूमेंट्स के लिए मैंने बता दिया क्या क्या, जो डॉक्यूमेंट्स यूपी वालों का लग रहा है तो वही सेम बिहार वालों को भी लगेगा। लेकिन जैसे अगर आप जनरल से ईडब्ल्यूएस हैं तो ये आप ये एक्स्ट्रा जो भी डॉक्यूमेंट्स है आप बनवा के रख लीजिएगा। हाँ, अगर आप अदर स्टेट के हैं तो अदर स्टेट का जो माइग्रेशन जो भी होता होगा एक्स्ट्रा आपका डोमिसाइल से रिलेटेड, उस डॉक्यूमेंट्स को भी अच्छे से यहाँ पर बनवा के रख लीजिए, क्योंकि दोस्तों हो सकता है आपका यहाँ पर अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में हो सकता है अगर आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होगी तो फिर आपकी सीट जा सकती है। तो इस बातों का आपको ध्यान रखना है। बाकी और भी फ़ोर्थ राउंड से रिलेटेड जो भी अपडेट होगा मैं आपको देता रहूँगा। आपको क्या क्या सावधानियाँ बरतनी है उसके लिए भी मैं, मैं आपको अपडेट दूंगा। दोस्तों अगर न्यू हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है ना। और दोस्तों आप अगर बहुत मेरे साथ इंस्टाग्राम से भी जुड़ना चाहते हैं तो मैंने आईडी अपनी डिस्क्रिप्शन पे दे रखी है हर एक वीडियो के, वहाँ से जाके आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, आप तुरंत जाके वहाँ से मुझसे कनेक्ट हो जाइएगा। आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो किसी तरीके का, वहाँ पर आप मुझे फ़ोटो जो भी भेजना हो वहाँ पर आप भेज सकते हैं, क्योंकि कमेंट्स में केवल आप लिख भी सकते हैं और उसके बाद रिकमेंट्स का रिप्लाई कर पाना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो दोस्तों प्लीज़ वहाँ से सभी लोग इंस्टाग्राम से भी मुझसे जुड़िए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके अपने सभी फ्रेंड्स वगैरह भी, भी शेयर कीजिए। यहाँ पर आपको polytechnic से जुड़ी हर एक अपडेट, चाहे वो counselling, आपका सिलेबस, आपकी क्लासेस, चाहे आपको जॉब अपडेट, हर एक पॉइंट्स, हर एक जगह पर आपकी यहाँ पर अपडेट आपको देती देता रहा जाएगा और हेल्प करती रहा जाएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों thank you दोस्तों, और इसी तरह की इंपॉर्टेंट अपडेट आपकी आपको मिलती रहेगी, ठीक है।